नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Fit World Health Care में और आज हम जानेंगे पित दोश का नाश करने वाली एक अद्भुत आईरवेदिक औशदी पित पापड़ा के बारे में पित पापड़ा के औशदी ये गुण एवम उपियोग इसका बोटनिकल नाम आपको स्क्रीन पर शो रहा है यह चैपरकार का होता है लेकिन इनके गुण समान ही होते हैं इसके अलावा इसको अलग-अलग भाशाओं में अलग-अलग नामों से जाना जाता है भारत के सभी प्रांथों में 2000 मीटर की उचाई पर पित पापड़ा के पौधे पाए जाते हैं इसके पौधे गीले स्थानों में और सूखे धान के खेतों में उत्पन होते हैं आयुरुवेद में इसके ताजे और सुके हुए पौधे का चिकिस्ता में इस्तेमाल किया जाता है। ठंडी तासीर वाला ये है पित पापड़ा, पचने में हलका और सुआद में कड़वा होता है। पित पापड़े के पंचांग के चून का सेवन आधी टीस्पून की मात्रा में दिन में दो बार ताजे पानी के साथ करने से पी लिया, फैटी लीवर, लीवर की सूजन, भूक ना लगना, एरूची, पेट में कीडे, एसिडिटी, इंडाइजेशन और बहुत ज़्यादा प निरंतर इस काड़े का सेवन करने से बुखार में अराम मिलता है और उल्टी आने की दिक्कत भी ठीक हो जाती है काड़ा बनाने के लिए 200 ml पानी में पित पापड़े का चूण आधी टीजपून और 2 गिराम सोट चूण डालकर पानी आधा रहने तक पकाएं उसके बाद इसे चान कर इसमें थोड़ा शेहद मिलाकर इसका सेवन कर सकते हैं सिर्फ पित पापड़े के पंचांग का काड़ा बनाकर सेवन करने से मूत्र खुलकर आता है तोचारों को में अराम मिलता है और कप्च की समस्या भी ठीक हो जाती है पित पापड़े का इस्तेमाल भारी रूप से भी किया जाता है पित पापड़े के पतों का लेप फोड़े फुनसी हो जाने पर लगाया जाता है और हातों पैरों में जलन की समस्यां में भी पित पापड़े के पंचांग और चंदन का लेप बनाकर प्रभावित इस्थान प लगा सकते हैं चंदन और पित पापड़े का लेप तथा पत्तों का स्वरस पसीना जादा अने की समस्तिया में भी भारी रूप से लगाया जाता है ओनलाइन एवं ओफलाइन पित पापड़े का पंचांग बहुती असानी से मिल जाता है आप वहाँ से खरीद कर इसका इस्तेमाल कर सकते हैं तो आज के लिए इतना ही अगर आपका कोई सवाल है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक और शेर ज़रूर करें और ऐसी ही इनफर्मेटिव वीडियो देखने के लिए फिट वर्ड हेल्थ केर को सस्क्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाएं ताकि जब भी नई वीडियो अपलोड हो आपके पास नोटिफिकेशन पहुँच जाए आप हमें सोशल मीडिया हैंडिल्स पर भी फॉलो कर सकते हैं वहाँ पर भी आपको नई वीडियो से सम्मंदिज जानकारी मिलती रहेगी सोशल मीडिया का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में धन्यवाद कर दो मीडियो में परेखा हैं